नमस्ते दोस्तों, मैं मोरे वर्षा आपके अपने YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम मृदुला सिन्हा की ढाई बीघा ज़मीन इसको देखने वाले हैं या इस कहानी का परिचय देखने वाले हैं। ढाई बीघा ज़मीन क्या है और इस कहानी में किस तरह कथा आई है, इसका परिचय हम देखेंगे। लेकिन उसके पहले हम इस कहानी के पात्रों का परिचय देखते हैं, फिर बाद में कहानी का विषय और उसके बाद कहानी का सारांश रूप में परिचय भी देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी के जो प्रमुख पात्र है। पहला जो पात्र है नारी पात्र सुभद्रा, दूसरा राम बाबू जो सुभद्रा के पिता है, उसके बाद किशोर जो सुभद्रा के पति है और जो नौकरी करते हैं या राम बाबू के दामाद है। ठीक है, उसके बाद चूड़ामणि जो हम सुभद्रा के पिता या राम बाबू के दोस्त कह सकते हैं या सहकर्मी कह सकते हैं। ठीक है, मनीष है, उसके बाद मनीष सुभद्रा का जो एक छोटा बेटा है। हालांकि इस कथा में दो बेटे आते हैं, लेकिन एक ही बेटे का जो छोटा बेटा है उसका नाम दिया गया है मनीष है, जो कंप्यूटर इंजीनियर है। ठीक है, पढ़ा लिखा बड़ी बड़ी कंपनी में काम करने वाला एक नौजवान है। अब इस कहानी के जो विषय है, ज़मीन का महत्व या खेती का महत्व इसमें दर्शाया गया है और ज़मीन विपत्ति का आधार होती है। किस तरह मनुष्य के विपत्ति में या संकट के समय में वह काम आती है, इसका महत्व किस तरह होता है खेती का, यह हमें इस कहानी में देखने को मिलता है। उसके बाद मध्यवर्गीय समाज की जो समस्या है नौकरी की, या हो सकता है नौकरी के बाद खेती की, नौकरी छूटने के बाद, तो इस समस्या को लेखिका ने इस कहानी में दर्शाया हुआ है। अस्थायी नौकरी की जो समस्या होती है, बड़े-बड़े कंपनियों में काम करने वाले इंजीनियर जो पैकेज के तौर पर काम करते हैं, उनकी समस्या यहाँ दर्शाई गई है। आधुनिकीकरण और शहरीकरण की ओर जो भागने वाले लोग हैं और लोगों को एक तरह से सीख मिलती है कि गांव की तरफ चलिए, खेती की तरफ चलिए, खेती कितनी महत्वपूर्ण है और यह मुसीबत में हमें साथ देती है। इसका जो उदाहरण हमें सुभद्रा और उसके बेटे मनीष के द्वारा मिलता है। ठीक है, अब इस कहानी का सारांश या कहानी का हम परिचय एक तरह से कथा के रूप में देखेंगे कि कहानी की शुरुआत राम बाबू और चूड़ामणि की बातों से होती है। राम बाबू जो सुभद्रा के पिता है और चूड़ामणि उनके दोस्त कहे जा सकते हैं, जो उनको सलाह दे रहे हैं कि जिस लड़के के साथ सुभद्रा का विवाह तय हुआ है या रिश्ते तय हो रहे हैं, उस लड़की को ज़्यादा खेती नहीं है, सिर्फ ढाई बीघा ज़मीन है। और ये भी उन्होंने कहा है कि अब की इकलौती संतान है सुभद्रा, तो सुभद्रा को एक अच्छी बड़ी खेती वाला जो नौजवान या बड़ी खेती वाला लड़का देखकर देना चाहिए, लेकिन आपने तो सिर्फ उसकी नौकरी देखी है, वो रेलवे में नौकरी करता है। कौन? किशोर। और किशोर की रेलवे में नौकरी है, इसीलिए सुभद्रा के पिता ने उसके साथ अपने बेटी का विवाह तय किया है। हालांकि जब विवाह तय होता है तो गांव में या देहातों में आप देखते हैं कि लोग तरह-तरह की बातें पूछते हैं कि लड़का क्या करता है, खेती कैसी है या खेती कितनी है या उसका घर बंधा हुआ है कि नहीं। जब भी रिश्ते बनते हैं तो ये बातें होना सामान्य बात है और सामान्य बातें ये होती रहती हैं। ऐसी ही बातें सुभद्रा के विवाह के समय में भी हुई थी और सुभद्रा के पिता राम बाबू के मन में चूड़ामणि की बातों के कारण थोड़ा सा संदेह निर्माण हो गया था कि मैं जिस घर में या जिस लड़के से मेरी बेटी का ब्याह करवा के दे रहा हूँ, हालांकि ऐसा ना हो बाद में इसकी नौकरी चली जाए और मेरी जो बेटी है मुसीबत में फंस जाए। लेकिन उसकी नौकरी है रेलवे में और रेलवे में अच्छी खासी योजनाएं भी मिलती है। इस कारण सुभद्रा के पिता ने किसी की नहीं सुनी और अपनी गांव बिरादरी में अपनी इज्जत न चली जाए, इसलिए वो अपने दामाद की, होने वाले दामाद की नौकरी की बड़ाई ज़्यादा करते थे। हालांकि पिता से बेटी ने भी कभी पूछा नहीं था कि मेरे होने वाले पति को कितनी खेती है, ऐसे पूछा भी नहीं जाता, लेकिन उसको भी पता नहीं था कि ढाई बीघा ही ज़मीन है। होता ऐसा उन दोनों की शादी हो जाती है और शादी होने के बाद किशोर को दो बेटे भी होते हैं, किशोर और सुभद्रा को दो लड़के हुए हैं। और बहुत दिनों के बाद कभी इधर कभी उधर, मतलब नौकरी की वजह से इनका तबादला इधर उधर होता रहता है। तो अपने पिता से वो इस तरह की कभी बातें नहीं कर पाई या कभी गांव की तरफ कितनी खेती है या खेती है या नहीं, ये देखने के लिए सुभद्रा कभी गई नहीं। लेकिन एक बार वो जब गांव चली जाती है तो सुभद्रा को पता चल जाता है कि उसको सिर्फ ढाई बीघा ज़मीन उसके हिस्से की, यानी उसके पति के हिस्से की है, ज़्यादा ज़मीन है नहीं। और गांव की जो पड़ोस वाली स्त्रियां उसे कहती कि जो खेती आपकी है, आपके हिस्से की है, उसको आपने जिसको दी हुई है कराने के लिए या जो कुछ कर रहा है, आप खुद क्यों नहीं करते। इसका अर्थ ये होता है कि गांव की जो स्त्रियां चाहती है कि तुम खुद आकर वो खेती संभालो, जो कुछ आपकी हिस्से में ढाई बीघा ज़मीन आई है। सुभद्रा को भी लगता है कि कहीं ना कहीं हमारी जो खेती है उतनी ही है, तो कम से कम हम ही उसे करेंगे। और इस वजह से वह पति को कहती है कि आप जो है अपना तबादला इसी गांव के नज़दीक करवा के लीजिए, ताकि हम खेती भी कर सकें और नौकरी भी कर सकें। तो एक गांव के लोगों की बातें सुनकर या गांव की स्त्रियों की बातें सुनकर सुभद्रा को कहीं ना कहीं लगता है कि मुझे इतनी कम खेती वाले लड़के के साथ मेरे पिता ने क्यों शादी करवा के दी या ब्याह करवा के दिया। हालांकि वो ज़्यादा खेती वाला लड़का भी देख सकते थे। उसके मन में एक सवाल उठता है और वह सवाल जो खेती का जो महत्व है, यानी खेती मुसीबत में साथ देती है, हमेशा उसके पास रहती है और ज़्यादा खेती रहनी चाहिए, ऐसे गांव की दे, देहात की जो स्त्रियों की बातें सुनकर सुभद्रा को भी लगता है और खेती के प्रति उसके मन में एक लालसा उत्पन्न हो जाती है। और वैसे ही एक बार जब वह पिता से मिलने आती है, पिता बहुत बीमार है और उसको लगता है कि मैं पिता से पूछूं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया कि कम खेती वाले लड़के के साथ मेरा ब्याह क्यों करवा के दिया। लेकिन पिता ऐसे स्थिति में है, अपनी मरण शैया पर वो लेटे हुए हैं, अंतिम सांसें गिन रहे हैं, तब वो अपने पिता से ऐसी शिकायत भरी बातें करना नहीं चाहती या कर नहीं पाती, इस कारण वो चुप बैठ जाती है। लेकिन पिता ही अपने मन का जो दुख है या अपने मन की जो बात है वह बेटी के सामने बोल देते हैं और कहते हैं कि मैं खुद ये नहीं चाहता था कि कम खेती वाले लड़के के साथ तुम्हारा ब्याह हो या शादी हो, लेकिन मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि किशोर को एक अच्छी खासी नौकरी थी और नौकरी है और इस कारण मैंने ये किया है। तो एक पिता के मन पर जो बोझ था वह बोझ हट जाता है और जो बेटी के मन में भी पिता के प्रति जो भावना थी, शिकायत थी, वह भी कम हो जाती है और वो खुशी-खुशी अपने पिता के सामने ये मान लेती है कि मैं आज बहुत खुश हूँ, मेरे जो हम उम्र की जो जितनी भी सहेलियाँ हैं, जिनकी जितनी भी सहेलियों की शादी हो गई है, वो जितनी खुश नहीं होगी उतनी खुश मैं आज हूँ। इसीलिए आपके मन में ये बिल्कुल ऐसा रहना नहीं चाहिए कि कम खेती वाले लड़के के साथ मेरे बेटी का ब्याह वो हुआ है इसलिए वो दुखी है। ठीक है, वो बहुत खुश है, ऐसा वो पिता को कहती है। और जब पिता का देहांत होता है तो बहुत दिनों के बाद ऐसा कहानी में दिखाया गया है कि किशोर की भी मृत्यु हो जाती है और किशोर की मृत्यु के बाद किशोर की नौकरी के जगह पर उनके ही बड़े बेटे को नौकरी लगती है एक पिता के जगह पर, और छोटा बेटा जो कंप्यूटर इंजीनियर है बड़े कंपनी में काम करने लगता है और जिसका नाम मनीष है। और मनीष को चार पाँच लाख या बहुत बड़ा पैकेज मिलता है सालाना, और इस पैकेज के बलबूते पर उसने एक बड़ा घर खरीदा है कर्ज के बलबूते पर, और एक कार भी खरीदे है। अब इन सुभद्रा के दोनों भी बेटे अपने अपने जगह पर सेटल हो गए हैं, मतलब अच्छा खासा कमाते हैं और इनकी दिनचर्या अच्छी तरीके से चल रही है। ठीक है, अब बड़े बेटे की शादी भी होती है, जिस शादी में इनके गांव वाले भी लोग आते हैं और गांव वाले लोग आकर इनके बेटे की या आने वाली जो बहू है उसकी भी तारीफ़ करते हैं और बहुत कुछ तारीफ़ करते हुए बातें गांव की खेती की जब निकलती है तो सुभद्रा को ये भी कहा जाता है कि कभी कभार आकर गांव में भी अपने खेती को भी देख लिया करे, ऐसा कहा जाता है। लेकिन गांव में जाने के लिए इनको फुर्सत ही नहीं मिलती। लेकिन सुभद्रा के मन में है कि इनको एक पुश्तैनी ज़मीन या पिता की जायदाद है, वह यह है कि उनको ढाई बीघा ज़मीन अभी भी उनके पास है। तो उस ज़मीन के कारण सुभद्रा हमेशा छोटे बेटे के लिए जब भी रिश्ते आते हैं तो कहती है कि मेरे मनीष के पास ढाई बीघा ज़मीन भी है, क्योंकि पिता के नौकरी के जगह पर बेटे को, बड़े बेटे को नौकरी मिली थी और अब पिता के ज़मीन पर दूसरे बेटे का हिस्सा है, ऐसा सुभद्रा का मानना था। और जब अचानक आर्थिक मंदी आ जाती है देश में और आर्थिक मंदी के चलते मनीष की नौकरी एक दिन चली जाती है, जिसका रिश्ता भी एक जगह तय हुआ था और जिसको सुभद्रा ने ये कहा था कि इसके पास भी पुश्तैनी ज़मीन है, फिर भी वो लोग जो लड़की वाले हैं सुभद्रा को ये कहते हैं या यह बताते हैं कि हमें खेती से कोई मतलब है नहीं, बेटे को कितना पैकेज है और पैकेज बराबर मिलता है ना, तो इससे बढ़कर और कोई बात हो ही नहीं सकती। मतलब खेती का महत्व उन लड़की वालों को पता नहीं था, लेकिन सुभद्रा को पता था। और सुभद्रा ने हर बार यही कहा था कि पुश्तैनी ज़मीन लड़कों के पास है। यह घटना होने के बाद या आर्थिक मंदी आने के बाद होता ऐसा है कि मनीष की पैकेज वाली नौकरी जो चली जाती है अचानक, और इसके चलते जो उन्होंने घर लिया है कर्ज पर या गाड़ी ली है उसके हफ्ते रुक जाते हैं और मनीष को बहुत टेंशन होने लगता है। और मनीष को टेंशन में देखकर, चिंता में देखकर सुभद्रा को भी टेंशन होने लगता है। लेकिन सुभद्रा के मन में ये बात आ जाती है कि अभी भी हम अपने गांव लौट सकते हैं और हाँ, हमारी जो पुश्तैनी ज़मीन है या जायदाद है या खेती है उसको संभाल सकते हैं, क्योंकि जब तक महामंदी चलेगी तब तक यही ज़मीन हमारा सहारा बनेगी और जब महामंदी ख़त्म हो जाएगी फिर से हम लौटकर शहर आ सकते हैं। तो वह अपने बेटे को सहारा देती है, थोड़ा सा आधार देती है और कहते हैं कि हम गांव लौट के चले। दूसरे दिन दोनों भी माँ बेटे ये विचार करते हैं और सुबह जब वह चाय पी रहा है मनीष तो पेपर पढ़ता है, तो पेपर में उसके ही पहचान वाले दोस्त ने, जिसको बहुत बड़ा पैकेज सालाना मिलता है और उसकी नई नई शादी हुई थी, तो उसके कारण उसने आत्महत्या कर ली थी नौकरी चले जाने के कारण। यह देखकर और मनीष को भी बहुत दुख होता है और मनीष को ये भी फ़ोन आता है कि उनका जो रिश्ता तय हुआ था, लड़की वालों ने शादी करने से इनकार कर दिया है। तो इस बात से समझ आता है और मनीष को आ, अपनी माँ की बात जो है अच्छी लगती है, उसे लगता है सच है कि ज़मीन है इसलिए मैं टेंशन में नहीं हूँ और मेरे लिए एक सहारा मात्र है, आधार मात्र है इस मुसीबत की घड़ी में। इसलिए मनीष अपने माँ के गले लगकर एक मूक भावना से आभार व्यक्त करता है। और यहाँ जो लेखिका ने बताने का प्रयास है कि जिनके लिए कुछ भी सहारा नहीं है वो आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाते हैं या आत्महत्या करते हैं, लेकिन मनीष पर ये आत्महत्या करने की नौबत क्यों नहीं आई? क्योंकि उसके पास पुश्तैनी ढाई बीघा ही ज़मीन क्यों न हो वो थी। इस कारण मनीष एक बेसहारा नहीं हुआ था नौकरी चले जाने के बाद भी, और उसकी जो जीवन चर्या उसी खेती पर चलने वाली थी, इस कारण वह खुश होकर गांव लौटने की बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी समाप्त हो जाती है और इस कहानी से हमें इतना ही लेना है कि मुसीबत के घड़ी में खेती का कितना महत्व है, यह कहानी कार ने या लेखिका ने बताने का प्रयास किया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी समाप्त हो जाती है। आप लोगों को ये कहानी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और भी आपको किस किस विषय पर वीडियो चाहिए वो भी बता दीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम रुकते हैं, जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।